Punjab के mohali में एक निर्माणाधीन बिल्डिंग के बेसमेंट की खुदाई के दौरान बड़ा हादसा हो गया। कच्ची मिट्टी गिरने से मलबे में कुछ मजदूर दब गए, जिनमें दो लोगों की मौत हो गई। चार मजदूरों को बाहर निकालकर अस्पताल भेजा गया, तो वहीं सात से आठ मजदूरों के दबे होने की आशंका जताई जा रही है। घटनास्थल पर राहत और बचाव का कार्य फिलहाल जारी है। हादसे की जानकारी मिलने पर आला अधिकारी पहुंचे और घटना की जानकारी ली। दरअसल बताया जा रहा है कि उस समय बेसमेंट में पच्चीस के करीब कर्मचारी काम कर रहे थे। तो पंजाब के mohali में बड़ा हादसा हुआ है। निर्माणाधीन इमारत में दरअसल यह हादसा हुआ, जिसमें पच्चीस कर्मचारी करीबन काम कर रहे थे। दो मजदूरों की मौत हो चुकी है, कई मजदूर इसमें घायल हुए हैं। हालांकि चार मजदूरों का रेस्क्यू किया गया, फिलहाल उन्हें भी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। जैसे ही घटना की जानकारी मिली तुरंत मौके पर आला अधिकारी पहुंचे, लेकिन दो मजदूरों की मौत हो गई है और फिलहाल चार मजदूर घायल हुए। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में उस वक्त हड़कंप मच गया जब एक दुकान में शॉर्ट सर्किट हुआ और फिर भीषण आग लग गई,
जिसकी डराने वाली तस्वीरें सामने आई, जिसमें अचानक लगी आग ने पूरी दुकान को अपनी चपेट में ले लिया, जिसके बाद आसमान में धुएं का गुबार नजर आया। इलाके में कुछ देर के लिए अफरा तफरी का माहौल देखा। इसके बाद घटना की जानकारी दमकल विभाग को दी गई। दमकल कर्मी मौके पर पहुंचे तो आग को बुझाने का काम शुरू हुआ, लेकिन उससे पहले ही दुकान में रखा सारा सामान जलकर राख हो गया। बताया गया कि अचानक दुकान से पहले धुआं उठा और फिर आग ने विकराल रूप ले लिया। शुरुआती जांच में शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लगने की आशंका जताई जा रही है। वहीं दुकानदार के मुताबिक आग से बीस लाख रुपए का नुकसान हुआ।
उत्तर प्रदेश के मेरठ से सड़क हादसे का रोंगटे खड़े कर देने वाला एक वीडियो सामने है, जिसमें एक तेज रफ्तार